विराट कोहली ये कहते हैं कि महेंद्र सिंह धोनी मेरे मेंटोर की तरह रहे उन्होंने मुझे उपकप्तान के तौर पर चुना था, मुझे सिखाया, समझाया, बढ़ाया, लेकिन जब मैं उन्हें फोन करता हूं तो मेरा वो फोन नहीं उठाते। वैसे धोनी को लेकर ये बड़ी शिकायतें रही कि धोनी किसी का फोन नहीं उठाते, मतलब वो फोन क्या ही कहें। सहवाग ने एक बार एक किस्सा सुनाया था कि धोनी जब कप्तान थे तो बीसीसीआई की तरफ से एक अलग से फोन दिया गया था कि सुनो, ये सेलेक्टर्स मीटिंग में तुमको उठाना है, कम से कम हमको काम हो तो तुम्हें पता रहे, तुमसे संपर्क कर ले, अपना फोन तो तुम देखते नहीं हो। विराट भी कहते हैं कि धोनी को अगर मैं फोन मिलाता हूं, धोनी उठाते ही नहीं है, और आज तक केवल दो बार ऐसा हुआ है कि धोनी की तरफ से मैसेज आया मेरे पास। हालांकि विराट ये भी कहते हैं कि जब उनके करियर का बुरा दौर चल रहा था उस वक्त दुनिया उनका साथ छोड़ चुकी थी। उनकी सबसे मजबूत कड़ी बनी थी अनुष्का शर्मा और उसके अलावा उनका परिवार, और परिवार कोच के बाहर जो इंसान उनके साथ खड़ा रहा वो था महेंद्र सिंह धोनी। जब धोनी ने उन्हें संपर्क किया और उन्हें समझाया बुझाया, ये बताया कि यार गुरु तुम विराट कोहली हो। ऐसा किस्सा हमने हनुमान जी को लेकर सुना था कि हनुमान जी को याद दिलाना पड़ता था कि आपकी शक्तियां क्या हैं, अपनी शक्तियों को पहचानो, और उसके बाद हनुमान जी हनुमान जी बन जाते थे। लेकिन विराट कोहली के बारे में आ, ये बातें विराट कोहली ने बताई। आरसीबी के एक पॉडकास्ट पॉडकास्ट में उन्होंने ये इंटरव्यू दिया और बताया कि बुरे वक्त में साथ देने वाले धोनी उनका फोन नहीं उठाते, किसी नहीं उठाते। विराट ने इस पॉडकास्ट में अपने कप्तानी करियर के बारे में बात की और ये बताया कि कैसे उन पर यह तोहमत लगाई जाती है कि वो एक असफल कप्तान है, जबकि ऐसा नहीं है। विराट अपने आप को एक अच्छा कप्तान मानते हैं। वो कहते हैं कि देखिए, मेरी अगुवाई में टीम जो है वो 2017 में चैंपियंस ट्रॉफी के फाइनल में पहुंची, मेरी ही अगुवाई में टीम जो है वो 2019 के वर्ल्ड कप फाइनल में पहुंची और डब्ल्यू टी सेमीफाइनल पहुंची और डब्ल्यूटीसी के फाइनल में हम पहुंचे, और टेस्ट में हम अच्छा करें, वनडे में भी हम नंबर वन बने, लेकिन इसके बावजूद मेरे ऊपर हमेशा तोहमत होती है कि मैं एक फेल कप्तान हूं। सिर्फ आईसीसी टूर्नामेंट ना जीतना क्या फेल कप्तान होता है? ये विराट ने सवाल पूछा। ये सवाल हम आप पर भी डाल देते हैं कि विराट की ये बातें बिल्कुल सच हैं कि वो इन बड़े टूर्नामेंट्स में सेमीफाइनल या फाइनल तक पहुंचे हैं, लेकिन फाइनल ना जीतना क्या एक कप्तानी का पैमाना है? भारतीय क्रिकेट टीम के अगर आप कप्तान हैं। इसी पॉडकास्ट में विराट ने एक और बड़ी बात बताई कि 2012 में वो टेस्ट टीम से ड्रॉप किए जा रहे थे, उनका टेस्ट करियर जो है शायद वहां पर खत्म हो जाता या बहुत पीछे हो जाता, दो तीन साल बाहर रहना पड़ता। दो टेस्ट मैच में उन्होंने रन नहीं बनाए और तीसरे टेस्ट मैच में उनके पास खबर आ गई थी कि बाबू तुम बाहर होने वाले हो, लेकिन फिर विराट को तीसरा टेस्ट मैच खेलने को मिला और पूरी जान लगाते हुए एक पारी में चौवालीस और दूसरी पारी में पचहत्तर रन बनाए और चौवालीस और पचहत्तर बनाकर टीम में जगह पक्की कर ली। उसके बाद पीछे मुड़कर 2019 तक नहीं देखा, क्योंकि 2019 के बाद तो विराट कोहली के बल्ले से रन नहीं बन रहे हैं टेस्ट क्रिकेट में, वनडे और टी ट्वेंटी में वो छाए। उधर विराट के भाई साहब जो हैं उन्होंने कहा कि जब विराट खराब दौर से चल रहे थे तो हम लोगों ने घर में क्रिकेट की बात करना बंद कर दिया था। हमारे घर में कोई क्रिकेट की बात नहीं करता था, खाना खाते समय बाकी टाइम में भी हम सब कोशिश करते थे विराट को विराट कैसे बनाए। लेकिन धोनी का जिक्र विराट ने कहा, कहा कि स्पेशल मेंशन करते हुए कहा कि हम जो हैं वो धोनी के शुक्रगुजार हैं, क्योंकि धोनी ने मुझे 23 साल की उम्र में अपना वाइस कैप्टन चुना था, लगातार मुझे ग्रूम किया, मुझमें कॉन्फिडेंस दिया और वैसे तो वो फोन नहीं उठाते, लेकिन उस बीच में उनका कॉल मैसेज सब आया और समझाया कि तुम विराट कोहली हो। और ये इसलिए भी खास था क्योंकि धोनी इस दौर से गुजर चुके थे, लिहाजा वो इस चीज को समझते थे, जानते थे और मुझे मेरे लिए एक स्तंभ बनकर रहे। वैसे मैं आपको बता दें कि ये इंटरव्यू जो है ये आरसीबी के लिए, और आरसीबी को लेकर भी विराट की कप्तानी पर बड़े सवाल उठते हैं, क्योंकि विराट की टीम में बहुत अच्छे अच्छे खिलाड़ी आए, बहुत अच्छे अच्छे खिलाड़ी गए, कई ऐसे खिलाड़ी रहे जिन्होंने कीर्तिमान हासिल किया, दूसरी टीमों जाकर बहुत अच्छा किया, लेकिन विराट की आरसीबी कभी भी ट्रॉफी नहीं जीत पाई और ये इसका मलाल जो है उनके प्रशंसकों को है। लेकिन इस विराट के पॉडकास्ट में कौन सी बातें जो आपको लग रहा है कि अच्छी, और धोनी वाली बात, फोन नहीं उठाते।